Hello दोस्तों, अगर आप अपने फेसबुक पेज का यूजर नेम चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ पर देखिए मैं आपको स्टेप बाय स्टेप समझाऊंगा कि आप अपने फेसबुक पेज का यूजर नेम कैसे चेंज कर सकते हैं। तो बने रहिए आप वीडियो के एंड तक, और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो चलते हैं वीडियो की ओर। इसमें देखिए सबसे पहले तो यहाँ से फेसबुक कर लेते हैं ओपन। फेसबुक ओपन करने के बाद डायरेक्टली फेसबुक पेज में चलते हैं। तो यहाँ से मैं फेसबुक पेज को ओपन कर लेता हूँ। ठीक है दोस्तों, ये हमारा जो फेसबुक पेज है वो आ गया। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि देखिए द नोटबुक, इसके जस्ट नीचे मैंने जो यूजर नेम फिल कर रखा है वो है इंस्टा स्काई बीट्स। ठीक है दोस्तों, इसको यहाँ पर मैं आपको एडिट करके जो नेम है, जो यूजर नेम है उसको चेंज करके दिखाऊंगा। तो इसके लिए देखिए आपको क्या करना है, इसके जस्ट नीचे एडिट पेज का ऑप्शन दे रखा है, यहाँ पर इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद देखिए ऐसा इंटरफेस आपके सामने ओपन हो जाता है। अब यहाँ से आपको क्या करना है, जो पेज हेडर का ऑप्शन है इस पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद देखिए फिर से आपके सामने नया इंटरफेस ओपन होता है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं द नोटबुक के जस्ट नीचे आपका जो यूजर नेम दे रखा है इस पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद देखिए फिर से आपके सामने एक नया पेज ओपन हो जाता है। यहाँ से देखिए आप अपना जो यूजर नेम है वो चेंज कर सकते हैं। चेंज करने से पहले मैं आपको तीन कंडीशन बताता हूँ। देखिए इसमें सबसे पहले तो यह है कि आपको जो भी यूजर नेम आप यहाँ पे चेंज कर रहे हो उसके बीच में आपको स्पेस नहीं देना है। सेकंड ये है कि देखिए आप जो भी यूजर नेम क्रिएट कर रहे हो या यहाँ पे जो चेंज कर रहे हो उसमें आपको क्या करना है, जो भी ए, जैसे कोमा आ गया, हैशटैग आ गया, इसके अलावा स्लैश आ गया, डॉट आ गया, ऐसे आपको लेटर है वो यूज में नहीं करना है। ठीक है दोस्तों, और जो तीसरी यहाँ पर मैं जो बताता हूँ, जैसे कोई भी यूजर नेम आपको यहाँ पे फिल कर रहे हो या चेंज कर रहे हो वो बिल्कुल नया होना चाहिए, यानी पहले किसी ने यूज कर लिया, यहाँ पर आप लगाओगे यूज किया हुआ तो वहाँ से आपका ये यूजर नेम चेंज नहीं होगा। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ से देखिए मैं करता हूँ तो इस पर क्लिक कर देता हूँ और यहाँ से आप जो भी यूजर नेम लिखना चाहते हो या चेंज करना चाहते हो यहाँ से लगा सकते हो। जैसे मैं यहाँ पर लगाता हूँ, जैसे दोस्तों एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर मैंने लिखा है स्काईज बुक। अब देखिए इसके जस्ट नीचे आ रखा है this user name is not available, please enter a user name that is not already taken. यानी दोस्तों ये यूजर नेम आप यहाँ पर लगा नहीं सकते क्योंकि किसी ने पहले ऑलरेडी लगा रखा है। तो यहाँ से चेंज करके मैं दूसरा लगाकर दिखाता हूँ। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ पर देखिए मैंने जो दूसरा यहाँ पर मैंने यूजर नेम लगाया है वो लगाया स्काईज बुक, और यहाँ पर देखिए आपके इसके जस्ट सामने राइट का निशान आ गया, मतलब ये यूजर नेम आप यहाँ लगा सकते हैं। तो दोस्तों जो मेरे फेसबुक पेज का जो यूजर नेम है वो स्काईज बुक है। आप अगर फेसबुक से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम हो आपको तो आप यहाँ पर देखिए स्काईज बुक नाम यूजर नेम सर्च करना और डायरेक्ट मेरे पास द नोटबुक पर मैसेज कर देना, आपको मैं तुरंत रिप्लाई दूंगा। इसके बाद देखिए आपको जस्ट नीचे क्या करना है, क्रिएट यूजर नेम पर क्लिक कर देना है। देखिए इस पर क्लिक करने के बाद यहां पर आ गया यू आर ऑल सेट. ठीक है दोस्तों, और देखिए इसके जस्ट नीचे लिखा हुआ है the user name Sky's book has been create for the notebook. ठीक है दोस्तों, यहां से आपका जो यूजर नेम है वो चेंज हो चुका है।